परिचय इस पार्ट में हम इन सूख्ष्म जीवों की मित्र और शत्रों की प्रकृति के बारे में जानेंगे। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। सूख्ष्म जीव और इसके विभिन समुहों को परिभाशित करना। मित्रवत सूख्ष्म जीव और सामाने मानविय जीवन में इनके उप्योगों का वर्णन करना। हानी कारक सूख्ष्म जीव का वर्णन करना। खादे परिरक्षन की विधियों की व्याख्या करना। नाइट्रोजन स्थरी करन और नाइट्रोजन चक्र की व्याख्या करना। सूख्ष्म जीव और उनकी आदतें। वरुन, फल के इस टुकडे को मत खाओ, अब ये दूशित हो चुका है और तुम्हारी स्वास्थ के लिए हानिकारक है लेकिन क्यूं दिदी? जमीन पर धेर सारे किटानों हैं और वे इतने छोटे हैं कि तुम उन्हें खुली आँख से नहीं देख सकते और वे तुम्हें नुकसान पहुचा सकते हैं ये क्या हैं? इन्हें सुक्ष्मजीव कहा जाता है दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि सुक्ष्मजीव खाना बनाने में हमारी सहयता कर सकते हैं और ये ही हमें बीमार भी बना सकते हैं इसलिए इनके बारे में विस्तार से अधिक जानकारी प्राप्थ करने से पहले आईए हम ऐसे सूक्ष्म जीवों और उनकी आदतों के बारे में जानते हैं। सूक्ष्म जीव या जीवाणू आगार में इतने छोटे होते हैं कि उन्हें खुली आख या बिना किसी सहायक साधन के नहीं देखा जा सकता। इन्हें व्यापग स्तर पर चार प्रमुक्स मुहों में वर्गी कृत किया जाता है। ये हैं जीवाणू, कवग, प्रोटजूआ और शहवाल। विशाणू भी सूक्ष्म होते हैं। सूक्ष्म जीव विभिन वाता वरणिये परिस्थितियों में जीवित रहते हैं। मित्रवत सूक्ष्म जीव और उनकी आधतें। प्रिये विद्यार्थियों, ये सूक्ष्म जीव व्यापग स्तर पर उप्योगी और हानी कारक सूक्ष्म जीवों में वर्गी कृत किये जाते हैं। अब हम सूक्ष्म जीवों के मित्रवत कतिविधी की विस्तार से चर्चा करेंगे। ऐसा ही एक मित्रवत सूक्ष्म जीव है खमीर। खमीर का उप्योग बेकिंग उद्योग और हमारे घरों में ब्रेड, केक, पेस्ट्री आधी बनाने के लिए किया जाता है। जीवाणू लेक्टो बेसिलस दूस से दही बनाने में उप्योगी है। सूक्ष्म जीव, वानिजिक और आशदियक शित्र में भी उप्योगी है। उधारण के लिए अलकोहल, बियर और शराब के व्यापक उत्पादन के लिए खमीर यानि येस्ट का उप्योग डिस्टलिरी उद्योग में किया जाता है। कुछ अन्य जीवाणू प्रती जैविक यानि एंटी बायोटिक और वैक्सीन बनाने में सहायक होते हैं। टीका करण कई बीमारियों में सहायक होता है, जैसे हैजा, छै, जेचक और हैबिटाइटिस। अब मैं आपको बताता हूँ कि उप्योगी सूक्ष्म जीवों द्वारा प्रदान किये जाने वाले अन्यलाब क्या हैं। कुछ जीवाणों और नीले हरे शैवाल वायो मंडलिये नाइट्रोजन स्थरी करण प्रक्रिया द्वारा मिट्टी की उर्वरा शक्ती बढ़ाते हैं। नाइट्रोजन इस्थरी करण जीव वैक्यानिक प्रक्रिया है, जिसमें जीवाडों की सहता से वायो मंडलिये नाइट्रोजन को हमोनिया में बदला जाता है। ऐसे कई अन्ने मित्रवत एनेरोबिक जीवाणूं हैं जिनका उप्योग बायो गैस के संशुलेशन में किया जाता है। बायो गैस मीधेन, कारबन डैयोकसाइट, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सलफाइट का मिशरण होती है। हानी कारक सूक्ष्म जीव सहायक और मित्रवत सूक्ष्म जीवों के बारे में चर्चा कर लेने के बाद आये हानी कारक सूक्ष्म जीवों के बारे में जानते हैं। हम ऐसे सूक्ष्म जीवों से प्रारंभ करेंगे जो मानव और पश्वों के रोग के कारण बनते हैं। सूख्ष्म जीव जिनके कारण बीमारियां होती हैं, पैथोजन कहलाते हैं, हम बीमारियों को दो श्रिणियों में वर्गी क्रित कर सकते हैं, असंचर्णिये रोग और संचर्णिये रोग असंक्रामक रोग एक व्यक्ति से दूसरे में प्रवेश नहीं कर सकते हैं, जबकि संक्रामक रोग वायू, जल और आहार आदी के माध्यम से एक संक्रमित व्यक्ति से दूसरे स्वस्थ व्यक्ति में प्रवेश कर सकते हैं, सामान्य जुकाम संक्रामक रोग का सबसे सामान्य मानव में रोक कारक सूश्मजीव दोस्तो हमारे आसपास पाय जाने वाले कुछ कीट और पशू पैथोजन के समभाख के रूप में कारे करते हैं मख्या और मच्छर ऐसे समभाखों के आम उदारण हैं हैजा रोक में मख्या कई पैथोजन की समभाख होती हैं जब ये मक्खियां बिना ढगे हुए खाने पर बैठती हैं तो पैथोजन स्थानांत्रित हो सकते हैं और खाने को संक्रमित कर सकते हैं। हैजा से बचने के लिए हमें खाने को हमेशा ढग कर रखना चाहिए और बिना ढगे हुए खाने को खाने से बचना चाहिए। मलेरिया रोक के मामले में मादा एनोफलीज मच्छर प्लास्मोडियम पेरसाइट के समवाहक होते हैं पैथोजन एक संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में एक मच्छर के काटने से सीधे प्रवेश करते हैं इसलिए हमें अपना आस पड़ोस साफ सुत्रा रखना चाहिए और यह जाचना चाहिए कि बेकार पड़ी वस्तों में पानी जमा ना हो हम मलेरिये को फैलने से खिड़की और दर्वाजों पर तार की जाली लगा कर और कीट, विकर्शक क्रीम, स्प्रे और मच्छर तानी लगा कर रोग सकते हैं हम मिट्टी के तेल को ठेरे हुए पानी पच्छड़क कर मच्छर के लारवा को मार सकते हैं पैथुजयन के कारण होने वाले सामानने मानवी रोग जहां एक सूची दी गई है जो विभिन पैथुजयनों के कारण फैलने वाले विभिन मानवी रोगों का वो लेख करती है जन्तुओं में रोग कारण चीवाणूं आईए अब अपने अगले विशय पर चलते हैं जिसमें पशुओं में रोग पर चर्चा होगी क्या आपने पैथुजयन के द्वारा पशुओं को होने वाले किसी रोग के बारे में सुना है एंथ्रेक्स और पैर तथा मुँ के रोग पशुओं के रोगों के आम उधारण है एंथ्रेक्स बेसिलस एंथ्रेसिस के कारण होने वाला बैक्टिरियल रोग है जो की यह मवेशियों के पैर एवं मुँ में होने वाला रोग विशानूं के कारण होता है पौधों में रोग उत्पन्न करने वाले सूख्ष्म जीव आईए अब जानते हैं पौधों में होने वाले रोगों के कारणों को ऐसे कई सूख्ष्म जीव हैं जो विभिन पौधों में रोगों का कारण होते हैं निम्न ताली का कुछ पौधों में होने वाले व्यापक रोगों और उनके कारण बनने वाले पैथुजैन को सूची बद्ध करती है खादे विशाक्तन यानि Food Poisoning दोस्तों गर्मी के दिनों में यदि खाना लंबे समय तक खुले में रखा हो तो खाना बेस्वाध हो जाता है और अंत में जहरीला हो जाता है इसका कारण भी फिर वही जीवाणूं है कुछ ऐसे जीवाणूं हैं जो खादे विशाक्तन यानि Food Poisoning का कारण होते हैं जैसे Clostridium, Bacillus और Staphylococcus ये खाना हमें नुक्सान पहुँचाता है हम कुछ विधियों द्वारा अपने खाने को संदक्षित कर सकते हैं जैसा कि नीचे सूची बद्ध है दूद को बजाने के लिए हम पाश्चुरी करण प्रक्रिया का उप्योग करते हैं सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं सूख्ष्म जीव या जीवाणूं एक जीवित जीव होते हैं जो इतने छोटे होते हैं कि हम उन्हें खुली आँख या बिना किसी सहायक साधन के नहीं देख सकते अर्थात उन्हें केवल सूख्ष्म दर्शी यानि माइकरोस्कोप से देखा जा सकता है सूख्ष्म जीवों को व्यापक स्तर पर चार प्रमुक समुहों में वर्गी क्रेट किया जाता है जीवाणूं, कवक, प्रोटजूआ और शैवाल सूख्ष्म जीव विभिन वायू मंडलिये परिस्तितियों में जीवित रहते हैं जैसे जल, मिट्टी, गर्म पानी के सोते और पहाड आदी सूख्ष्म जीव व्यापक स्तर पर उप्योगी और हानी कारक सूख्ष्म जीवों में वर्गी क्रेट किया जाते हैं उप्योगी सूख्ष्म जीवों का उप्योग हमारे दैनिक जीवन तथा उद्ध्योगों में विभिन उद्धेशों से किया जाता है। सूख्ष्म जीव जिसके कारण मानव, पशू और पौधों में बीमारियां होती हैं, पैथोजेन कहलाते हैं। नाइट्रोजन इस्तरी करण जीव वेग्यानिक प्रक्रिया है, जिसमें जीवाड़ों की सहयता से वायू मंडलिये नाइट्रोजन को अमोनिया में बदला जाता है। करूंढ आता है, किस मीदक बदला जीवा जाइट्रोजन जीवाड़ों । वेग् bाला है, वेग्या वेग्यानिक याट्यों में जीवाड़ों के सह बाम्सलीव जीवाशन कर दिस वायूं